जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, अगर आपको सपने में ये संकेत दिखे जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी, तो आपके घर के जो देवी देवता है उनका किसी भी भगत ने, किसी भी तांत्रिक ने बंधन कर दिया है, जिस वजह के कारण आप लोगों को बार बार सपने के माध्यम में यही संकेत क्यों दिखाई दे रहे हैं? क्योंकि आपके घर के जो देवी देवता है वो बंधन में हो चुके हैं। अब आप अपने घर के देवी देवताओं को इस बंधन से कैसे छुटा सकते हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। लेकिन बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जैसा कि भक्तों, आप लोगों ने भक्ति मार्ग ज्ञान यूट्यूब चैनल है जो उसको भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से जाओ, कौन सी दुनिया में आप लोग सो रहे हो, माता काली के लिए ही उस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वहाँ पर आपको हर चीज़ का ज्ञान मिलता रहेगा। और अभी हम बात करेंगे कि आपको अपने घर के देवी देवता जब बंधन में हो जाते तो आपको सपने के माध्यम में क्या संकेत दिखाई देते हैं, अभी हम इसकी बात करेंगे। फिर मैं आगे आपको वीडियो में ये भी बताऊंगी कि जब आपके घर के देवी देवता बंधन में आ जाते हैं तो आप लोगों को उनको बंधन में से कैसे खोलना चाहिए, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले आप सभी को मैं ये बता देती हूँ, अगर आपके घर के देवी देवता, चाहे आपके घर के कुल देवी हो या देव देवता हो, कुल देवता कुल देवी कोई भी हो या नॉर्मल ही हो आपके घर के जो पूजते हैं, ठीक है, जब वो बंधन में हो जाते तो आपको बार बार सपने के माध्यम में अपने घर के पितृ जो होते हैं वो बंधे हुए दिखने लगते हैं। यानी कि जैसे कोई पितृ किसका रूप धारण करते हैं, बड़े बुजुर्ग का। आपको बड़े बुजुर्ग में अगर मान लो देवी का बंधन हुआ होगा आपके देवी देवता को, तो बार बार सपने के माध्यम में एक बूढ़ी औरत और एक उसके साथ बुढ़ा आदमी, ये दो चीज़ें आपको ज़रूर सपने के माध्यम में बार बार दिखाई दे सकती है, वो भी बंधी हुई। बंधी हुई कैसे, या तो वो रस्सी से बंधी हुई होंगे दोनों, या फिर किसी पेड़ पे बंधे हुए होंगे, मतलब बंधे हुए टाइप में आपको सपने के माध्यम में दिख जाता है। और वो जो होते हैं बुढ़े बुढ़िया जो होते हैं वो होता है आपके पितृ, और पितृ आपको ये संकेत देते हैं कि भाई तेरे घर के देवी देवता बंधन में हैं और अपने घर के देवी देवताओं को इन बंधन से छुड़ा, ये संकेत देते हैं। और आपको इन्हीं संकेतों को समझना चाहिए, तभी जाकर आप भक्तावल लाइन में कदम रखें। जब तक आपको संकेत ही समझ में नहीं आएंगे तो आप भक्तावल लाइन में कदम भी ना रखें, ठीक है।
क्योंकि ऐसा है, जिसको जितना ज्ञान होगा उसको उतना ही वो भक्तावल लाइन में सबसे तेज़ निकलता है। जिसको ज्ञान ही नहीं होगा तो वो तेज़ क्या लिख लेगा, उसको तो कोई भी मार देगा आकर, चाहे भगत हो, चाहे तांत्रिक हो, चाहे आम इंसान हो, कोई भी मार देगा। तो इसीलिए कहती हूँ कि सबसे पहले जो मेन होते हैं वो संकेत होते हैं। अब जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपको ये संकेत दिखे कभी सपने के माध्यम में, कोई भी बंधी हुई चीज़ दिखे, तो समझ जाना कि आपके घर के देवी देवता बंधन में है। और उसके साथ साथ आपको सपने के माध्यम में जानवर भी बंधे हुए दिख सकते हैं। जैसे कि मान लो कोई आपके घर के पास बंधा हुआ जानवर दिख जाए, बकरा दिख जाए या सुअर दिख जाए, या फिर कोई भी मतलब जो जो भेंटें चढ़ाई जाती है देवी देवताओं को उनके हिसाब से, और उन्हीं की चीज़ें अगर आपको बंधी हुई दिखे तो समझ जाओ दोस्तों कि आपके घर के देवी देवता बंधन में हैं। और जब देवी देवता बंधन में हो जाते हैं तो आपकी ना तो पूजा पाठ लगती है और ना ही आप जितनी भी पूजा पाठ कर लो, हवन कर लो, मंत्रों का जाप कर लो, वो आपके देवी देवता तक नहीं पहुंच रही है, क्योंकि आपके देवी देवता तो बंधन में तो कहाँ से पहुँचेगी। तो ये संकेत होते हैं, तो कभी भी आपको आपकी लाइफ में दिखाई दे तो समझ जाओ आपके घर के देवी देवता बंधन में है। अब इनको बंधन में से कैसे छुड़ाया जा सकता है? इनको बंधन में से एक तरीके से ही छुड़ाया जा सकता है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, या तो आप किसी अच्छे भगत से अपना गुरु धारण कराओ, ठीक है, जो सच्चा और अच्छा भगत हो उससे ही कराना, झूठे मूठे से मत कराना। जो आजकल के समय आपको पीने खाने वाले ज़्यादातर भगत दिखाई देंगे तो उनसे बिल्कुल भी मत कराना। जो सच्चा और अच्छा हो वो हमेशा आपसे कभी भी जीवन में पैसा नहीं मांगता, उसकी पहचान यही होती है, ठीक है। खाली आपकी जो जो भेंट पूजा लगती है उसकी पेजा मतलब भेंट पूजा भोग प्रसाद जो जो आपका लगेगा उसकी पैसे मांगता है, वो फालतू के कभी नहीं मांगेगा आपसे। तो वो सच्चा और अच्छा भगत होता है, ठीक है। तो अब इनको बंधन में कैसे छुड़ाया जाएगा? बंधन में से उनको इसीलिए छुड़ाया जाता है जब कोई आपका गुरु आपके घर का मिल जाए आपको, जो आपका घर ठीक करेगा, वो ही इनको बंधन में से छुटा सकता है। बाकी ये बंधन में से खुद भी हट सकते हैं। जब हट सकते हैं जब आप लोग अपनी पूजा पाठ को डेली करोगे, तब जाकर भी ये बंधन से हट सकते हैं, क्योंकि आपकी जो पूजा पाठ है उनसे इनको शक्ति मिलती है और हमारी जो हम पूजा पाठ करते हैं हमें इनसे शक्ति मिलती है, ये हिसाब होता है, समझ रहे हो। तो फिर ये अपने आप ही बंधन में से हट जाते हैं। तो ये दो तरीके हैं जो दो तरीके के ज़रिए आप लोग अपने देवी देवताओं को बंधन में से हमेशा के लिए निकाल सकते हैं। और मैंने आपको इस वीडियो में ये भी बता दिया है कि जब आपके देवी देवता बंधन में हो जाते हैं तो वो सपने के माध्यम में आपको ये ही संकेत दिखाते हैं जो मैंने आपको बताए हैं, ठीक है। मैंने आपको सब कुछ बिल्कुल अच्छे तरीके से समझा दिया है और आपके भी अब समझ में भी आ गया होगा। यदि नहीं भी आया हो तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगी। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें, खुश रहें आप और खुश रहे आपका परिवार। जय माता की, ओम नमः शिवाय।